देखिए, प्रतीक का यहाँ पे एक सवाल है सर कि जब हम लोग यूपीएससी की तैयारी करना शुरू करते हैं तो कॉन्फिडेंस लेवल बड़ा हाई होता है, बड़ा ज़बरदस्त इंथुजियाज्म होता है, लेकिन धीरे धीरे ये हमारा कॉन्फिडेंस गायब होना शुरू हो जाता है और ऐसा लगता है तैयारी छोड़ दें। इनके बहुत सारे दोस्तों ने भी तैयारी छोड़ने मन कर दी, ये भी इस सिचुएशन से गुजर रहे हैं और बहुत सारे लोग उस सिचुएशन से गुजरते हैं। देखिए, इंथुजियाज्म जैसा कि टाइटल है, enthusiasm is inversely proportional to hard work. ठीक है भाई, अभी देखिए क्या है कि जब आप तैयारी करना शुरू करते हो तो मोस्ट प्रॉब्ली आपने कोई वीडियो देख ली होगी किसी आई स्टॉपर की जो फॉरेन घूम रहा है या किसी लाल बत्ती की गाड़ी में बैठ के जा रहा है जिसको दो तीन पुलिस वाले सलाम मार रहे हैं, तो इस प्रकार की चीज़ें इंटाइस करती है, नॉर्मल दिमाग को ये चीज़ें इंटाइस करती हैं। आपको लगता है भाई लाल बत्ती गाड़ी लेगी, टीवीएफ जैसे सीरियल देख लोगे तो वहाँ पे वो एक पर्टिकुलर पर्सन जो आईएएस बन जाता है उसको देख के आप लोगों को जोश आ जाएगा। तो इस प्रकार से भाई देखिए इंथुजियाज्म आता है और आपका काम करने का मन करने लगता है, और ये हर फील्ड में होता है। एक बच्चा जो बारहवीं कक्षा में अगर उसका कोई सीनियर आईआईटी निकल गया तो उसको थोड़ी देर के लिए जोश चढ़ जाता है कि मुझे आईआईटी क्वालिफाई करना है। किसी को लगा कि भाई मुझे बहुत बड़ा मतलब रनर बनना है तो रनिंग सीखनी है तो भाई मैं तो ओलंपिक्स में रनर बनूंगा, ठीक है ना, ओलंपिक्स गोल्ड मेडल लेके आऊंगा देश के लिए, लेकिन तीन दिन सुबह दौड़े और उसके बाद नींद आने लगी, बोला अब यार दौड़ नहीं पाएंगे। तो शुरुआत में जब आपको कोई चीज़ बहुत अच्छी दिखती है ना तो आप उसके फायदों से एंटाइस हो जाते हो, लेकिन आपको उस टाइम पे सिर्फ उसके फायदे दिख रहे होते हैं, उसको पाने के लिए उसके पीछे होने वाली मेहनत आपको नहीं दिखती है। जब आपको ये मेहनत दिखनी शुरू होती है तब आपको लगता है कि यार कहीं फंस गए, इससे अच्छा तो आराम ही में ठीक थे। तो भाई देखिए, enthusiasm is obviously inversely proportional to hard work. ठीक है, hardwork आपको ज्यादा करना पड़ेगा, जितना ज्यादा hardwork उतना ही कम आपका कह सकते हो enthusiasm होता जाएगा। हाँ, एक समय के बाद अगर आपको अपने hardwork में मजा आने लगा तो ऑटोमेटिकली आपका enthusiasm भी साथ-साथ ऊपर उठ जाएगा। ये तो भाई देखिए सेट स्टोरी है। मांझी पिक्चर में क्या दिखाया गया कि मांझी की वाइफ की डेथ हो जाती है तो भाई वो हथौड़ा लेके चट्टाने तोड़ने लगता है, लेकिन जब वो हथौड़ा चट्टानों पे मार रहा था तो कितने उसके हाथ पे जोर पड़ रहा होगा ये आपको नहीं पता है, लेकिन तब भी वो मारता गया, मारता गया, मारता गया। ये उसका enthusiasm था। आपका hardwork बढ़ेगा, उस hardwork को अगर आप इंजॉय कर ले गए तो ही आप एंड रिजल्ट तक पहुंच पाओगे। बहुत सारे ऐसे बदनसीब लोग मैं बोलूंगा जिनकी किस्मत खराब है, जो वहां नहीं पहुंच पाते उसके बावजूद भी, बट इसका मतलब नहीं कि ये नहीं है कि वो कुछ कर नहीं पाते। आप तो पहली जर्नी हार जाओगे अगर इस प्रकार से आगे बढ़ोगे तो। इसीलिए मैं हमेशा अपने स्टूडेंट्स को ये बोलता हूँ कि भाई अगर किसी भी चीज़ की तैयारी कर रहे हो, किसी भी फील्ड में घुस रहे हो इंक्लूडिंग यूपीएससी, तो बहुत सोच समझ के अंदर घुसो। कुछ लोग तो सिर्फ इसलिए यूपीएससी में घुस जाते हैं कि उनको लाल बत्ती की गाड़ी मिलेगी, उनको दस लोग सलाम बोलेंगे, उनको बहुत सारे पैसे मिलेंगे। मैं अभी भी आपको ये बात बोल देता हूँ, बहुत सारे पैसे, लाल बत्ती के आराम जरूरी नहीं है कि ये आपको मिल जाए।
समझ गए ना बात को? आपकी वहाँ पे परफॉर्मेंस, ठीक है ना, आप कितना डेडिकेटेड हो अपने कॉज की तरफ, ये भी बहुत हद तक डिसाइड करेगी कि आप किस लेवल तक जाते हो। उस सर्विसेज में भी बहुत hardwork है, बहुत एफिशिएंसी चाहिए। आपकी असल मेहनत और आपकी असल ट्रेनिंग उस पोस्ट पे सिलेक्ट होने के बाद शुरू होती है, ठीक है। लेकिन उसको एक्सपीरियंस करने के लिए पहले आपको पहले वाली मेहनत करनी पड़ेगी, और पहले वाली मेहनत के लिए सिर्फ उसके फायदे मत देखिए, उस कॉज के साथ अपने आप को एसोसिएट करिए। अगर आप केवल फायदे देखते हो कि भाई ये करके मुझे ये मिल जाएगा, तो वो मिल जाने के लिए आपने पहला करना शुरू कर दिया, ये तो भाई नहीं हो पाएगा। फिर तो आपको वो मिलने के चांसेस ही बहुत कम हो जाएंगे, क्योंकि जब मेहनत करोगे तो पता चलेगा ये तो हो ही नहीं पाएगा। इसीलिए मैं कह रहा हूँ कि जब भी कोई डिसीजन लेना पहले बहुत सोचना। जब यूपीएससी की तैयारी कर रहे होगे ना तो बहुत सारे ऐसे कंसेप्ट्स आएंगे जो आपको समझ में ही नहीं आ रहे होंगे। सबको ऐसा, सबके साथ ऐसा होता है। आप पढ़ रहे होगे आपको नहीं समझ में आ रहा, आप कह रहे हो दिमाग खराब यार, सर दर्द हो रहा, समझ ही भी नहीं आ रहा, क्या करें। तो उस समय आपको हार नहीं माननी, नहीं समझ में आ रहा तो फिर से पढ़ो, नहीं समझ में आ रहा फिर से पढ़ो, फिर नहीं समझ में आया तो छोड़ दो उसको, दो दिन बाद पढ़ो, वो समझ में आएगा। आपको जिद पकड़नी पड़ेगी, चीजें समझनी पड़ेंगी। ये लाइफ के हर टेस्ट के लिए एप्लीकेबल है। किसी को बिजनेसमैन बनना है तो सीधे सीधे मुंह उठा के गया और कंपनी फ्लोट करके बिजनेसमैन बन गया क्या भाई, उसने भी लंबी मेहनत करी। तो आप मेरे पॉइंट को I hope समझ गए होंगे।